क्या singham को डराएगी मंजुलिका या खुद जाएगी डर? दीवाली पर कौन मचाएगा धमाल, कौन होगा फुस्सी बम? रूह बाबा और मंजुलिका के लगेंगे तड़के या दीपिका और करीना के दिखेंगे झटके? दिवाली धमाके पर दो बड़ी फिल्मों की टक्कर होने जा रही है, जिनको लेकर कयास लगाए जा रहे हैं कि आखिरकार इस दिवाली पर कौन सी फिल्म बाजी मारेगी और कौन सी फिल्म चित हो जाएगी। जैसे जैसे दिवाली का त्योहार नजदीक आ रहा है, वैसे वैसे लोगों के एक्साइटमेंट भी बढ़ती जा रही है, क्योंकि काफी दिनों के इंतजार के बाद बॉलीवुड की दो बड़ी फिल्में सिनेमा घरों के पर्दे पर रिलीज होने को तैयार है। फिल्मों के ट्रेलर को देखकर लग रहा है कि अब ये टक्कर काफी दिलचस्प होने वाली है। एक तरफ जहां Ajay Devgn सीता को लंका से लाने के लिए दमदार डायलॉग का इस्तेमाल किए हैं, जिसे सुनकर फैंस एकदम गदगद हो गए हैं, तो वहीं कार्तिक आर्यन रूह बाबा बनकर मंजुलिका के साय को हवेली से खत्म करेंगे। बता दें कि singham 3 में Ajay Devgn, करीना कपूर, दीपिका पादुकोण, ranveer singh, टाइगर श्रॉफ और एंड में akshay kumar दिख रहे हैं, जो कहते नजर आ रहे हैं कि सूर्यवंशी के बिना rohit shetty की कहानी कैसे पूरी हो सकती है, जो बाजीराव singham की सीता को बचाने में मदद करते हैं। आखिर में rohit shetty की पूरी singham टीम दिखाई देती है। हालांकि एक्शन के साथ ही खूब सारा ड्रामा, कॉमेडी और जबरदस्त सिनेमेटोग्राफी भी देखने को मिलने वाली है। बता दें singham 3 का ट्रेलर देखकर लगता है कि कार्तिक आर्यन की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। वहीं इस 4 मिनट 58 सेकंड के ट्रेलर में एक डायलॉग ने पूरे ट्रेलर की लाइमलाइट को लूट लिया है। दरअसल जैसे रामायण में माता सीता का रावण ने हरण किया था, ठीक उसी तरह से फिल्म में बाजीराव singham की पत्नी बनी करीना कपूर को रावण उठा ले जाएगा, जिसमें यह दिखाया गया है कि इतिहास खुद को दोहराने वाला है, वो एक वचन के लिए लंका जलाने वाला है। वहीं बात करें Bhool Bhulaiyaa 3 की, तो अभी इस फिल्म का ट्रेलर आउट नहीं हुआ है, जो कि आज रिलीज होने वाला था, लेकिन पोस्टपोन कर दिया गया है। दरअसल सूत्रों का कहना है कि Bhool Bhulaiyaa 3 की टीम ने आज अपना ट्रेलर रिलीज करने का फैसला किया था, लेकिन उन्होंने इसे टाल दिया और singham 3 के ट्रेलर के बाद ही इसे रिलीज करना चाहेंगे। वहीं इस फिल्म में कार्तिक आर्यन के अलावा नेशनल क्रश तृप्ति डिमरी, विद्या बालन और माधुरी दीक्षित भी हैं। UP news के लिए प्रियंका यादव की रिपोर्ट।